ED की जांच से हाईकोर्ट हो गया है नाराज, जांच पर उठा दिए हैं सवाल। नाराजगी की वजह क्या है आपको बताएंगे। ED की वो कौन सी गलती है जिस पर ED को हाईकोर्ट ने फटकार लगाई है, ये आपको बताएंगे। आप लोग बने रहें Chaudhari Legal Associate पर। मैं प्रतीक चौधरी आपका हार्दिक स्वागत करता हूं इस YouTube प्लेटफॉर्म पर। आखिर क्या है मामला जानने के लिए चलिए चलते हैं टॉपिक की तरफ। हुआ यह है कि जो आजकल जो ED है पूरे देश में चर्चा का विषय बनी हुई है। जिसको देखिए वो ED के बारे में बात करता है, जिसको देखिए ED के बारे में चर्चा करता है। हालांकि कुछ समय पहले तक लोग ED को जानते तक नहीं थे, तब लोगों की जबान पर एक ही नाम रहता था, वो था सीबीआई। सीबीआई भी केंद्र की संस्था है, ED भी केंद्र की संस्था है। ED का उपयोग पहले होता था लेकिन लोग जानते नहीं थे, लेकिन अब ED का उपयोग इतना होता है कि बच्चे से पूछ लीजिए ED क्या है तो वो जानता है कि ED क्या है। ED जो है इतनी सशक्त है कि ED जो है हेमंत सोरेन जैसे मुख्यमंत्री को त्यागपत्र दिलवाकर गिरफ्तार कर लेती है। ED इतनी सशक्त है कि दिल्ली की सरकार के डिप्टी चीफ मिनिस्टर से लेकर तमाम मिनिस्टर्स, सांसद को जेल में पहुंचा देती है दिल्ली के शराब कांड में। इतनी सशक्त ED होने के बावजूद दिल्ली, झारखंड, पश्चिम बंगाल, बिहार में जो चीज़ें ED के साथ हो रही हैं वो वो भी आपसे छिपी नहीं है। ED क्या कर रही है और ED के साथ क्या हो रहा है वो भी किसी से छुपा नहीं है। फिलहाल जो मामला है वो कलकत्ता हाई कोर्ट से जुड़ा हुआ है। कलकत्ता हाई कोर्ट में सन 2019 में एक याचिका दायर हुई। याचिका दायर हुई, उस याचिका पर कोई काम नहीं हो पाया, या कहें कि काम की गति बहुत स्लो थी, बहुत आ, क्या कहेंगे, बहुत धीमी गति से ED काम कर रही थी। कोर्ट ने एक रिपोर्ट उसमें तलब की, कोर्ट ने रिपोर्ट तलब की तो ED की जो जांच की जो गति सामने आई तो कोर्ट उससे बहुत नाराज़ हुआ। कोर्ट जब नाराज़ हुआ तो कोर्ट ने टिप्पणी कर दी। कोर्ट की टिप्पणी क्या थी मैं आपको बताता हूँ। कोर्ट ने कहा कि संपत्तियों की पहचान के बाद भी इनको कुर्क करने में इतना ज़्यादा समय लग रहा है। कुर्क यानी कि आप जानते होंगे किसी संपत्ति की जब कुर्की होती है उसको कुर्क कहते हैं। इतना समय लग रहा है, जिस गति से काम चल रहा है हम इससे संतुष्ट नहीं हैं। हाई कोर्ट ने कह दिया कि आप जिस गति से काम कर रहे हैं हम इससे संतुष्ट नहीं हैं, आपकी गति बहुत धीमी है, आप कुछ हासिल नहीं कर पाएंगे और सब अपराधी जो हैं वो बाहर आ जाएंगे। अगर इसी गति से आप काम करेंगे तो सारे अपराधी बाहर आ जाएंगे, क्योंकि 2019 की ये याचिका है और हम 2024 में हैं। ये हाईकोर्ट की टिप्पणी है। हाईकोर्ट ने कहा कि 2019 की याचिका है और हम 2024 में हैं और आपकी जो स्पीड है काम करने की वो इतनी ज़्यादा स्लो है कि सारे जो अपराधी जिनके खिलाफ आपने मामला बनाया है वो बाहर भी आ जाएंगे, लेकिन आप कुछ हासिल नहीं कर पाएंगे। इसके बाद ED ने ED के ED की तरफ से इस मामले को डीएसजी धीरज त्रिवेदी ने पेश किया। उन्होंने कहा कि हम बहुत बड़ी बाधाओं का सामना कर रहे हैं और इन बाधाओं का सामना करने के बाद हम जिस गति से काम कर रहे हैं वो इतनी धीमी नहीं है, लेकिन चूंकि हमारे पास संसाधनों की कमी हो सकती है और हमारे बाधाएं जो हैं हमें सरकारों से लड़ना पड़ता है, तो बाधाएं हमारे पास इतनी ज़्यादा हैं कि हमें काम करने में बहुत दिक्कतें आ रही हैं, लेकिन फिर भी हम बहुत कुछ चीज़ों को हासिल कर चुके हैं और बहुत सारी चीज़ों की हम कुर्की भी कर चुके हैं, अटैचमेंट भी हम कर चुके हैं। तो कोर्ट ने ये कहा कि आप जो कर रहे हैं हम उससे संतुष्ट नहीं है, आप पूरी की पूरी रिपोर्ट लेकर अगली बार आइए और अगली बार जब आप आएंगे तो आपसे पूरी रिपोर्ट के बारे में पूछा जाएगा कि आपकी जो रिपोर्ट है वो क्या है। इसके बाद कोर्ट ने 12 मार्च का, इसी 2024 में 12 मार्च की तिथि इसमें अगली नियुक्त की और कहा कि ED और सीबीआई विस्तृत रिपोर्ट इस मामले में लेकर के आएँ। हालांकि इस मामले में ED ने कहा कि है वो जो है एआईटीसी के सांसद अभिषेक बनर्जी और लीप्स कंपनी जो उनके बीच में जो लेन देन हुआ, जो आपको पता होगा शिक्षक भर्ती घोटाला है पश्चिम बंगाल का, उसमें जो सांसद हैं अभिषेक बनर्जी और लीप्स जो कंपनी है उनके बीच में जो लेन देन का घोटाला है, उसमें उन्होंने कहा कि हम काफ़ी कुछ इसमें हमारे पास सबूत आ चुके हैं, काफ़ी हमारे पास तथ्य आ चुके हैं, लेकिन कोर्ट ने कहा कि आपकी गति बहुत धीमी है, इस धीमी गति को लेकर के आप ना तो इंसाफ कर पाएंगे ना न्याय कर पाएंगे, और जब आप कुछ नहीं कर पाएंगे तो फिर न्यायालय बिना सबूत के क्या कर पाएगा। अपनी गति को बढ़ाइए, आपकी गति बहुत कम है, और 12 मार्च को विस्तृत रिपोर्ट लेकर के आइए कि इस मामले में आपने क्या किया, जिससे कि हाईकोर्ट आगे तय कर सके कि इस मामले में क्या करना है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप लोग बने रहें Chaudhari Legal Associate पर। वीडियो को अपने साथियों से फॉरवर्ड शेयर करना ना भूलें और आप हमें Chaudhari Legal Associate और ऑफिशियल प्रतीक चौधरी दोनों YouTube चैनल पर Subscribe,Share करना ना भूलें। इसके अलावा आप लोग हमें Facebook, Instagram पर Chaudhari Legal Associate और RTI activist Prateek Chaudhary follow और शेयर करना ना भूलें। आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।